बिस्मिल्लाह रख्मानुरीम अस्सलाम वालेकूम आज मैं आपको मैट की वक्षिन नमबर 6 के बारे बताऊंगी यह आपको टोटल 4 कोशिंज दिये गए है पहला आपको बुक्का करना है इसके बाद तीन कॉपी के अब यह काम आपको कॉपी में किस तरीके से होगा आपने लास्ट काम यह वाला किया है कॉपी में इसके बाद आपको 6 का टेबल करना है और 6 का टेबल दो बार होगा आपकी कॉपी में इसके बाद यहां इन्वर्स काउंटिंग इस तरीके से करनी है वाले पर आते हैं, write these numbers in 10s and 1s, एक आपको कड़के बतायागे, 11 को 10 और 1 में हमें अलग-अलग करना है, ऐसे 14 को हमने कर दिया, 1, 10, 4, 1, इसके बाद 13 का भी हम ऐसी करेगे, इस तरीके से कर दे के, 1, 10, 3, 1, इसके बाद यहां पर भी हमें ऐसे ही करना है, इसके बाद पेश न number that is, अब यहां आपको 10 और 1 में करके दिया गए, आपको number मिला कर लिखने हैं, हम इस तरीके से इन्हें मिला-मिला कर लिख देगे, इसके बाद 5 है, write in words and in figures, one has been done for you, हमें यहां in words में भी लिखना है और number में भी लिखना है, जैसे 1 हमें करके दिया गया है, 1, 10 and 1, 1, 11, 11 लिख दिया और number में भी लिख दिया, इस तरीके से हमने 18 को भी कर दिया, बाकी सारे भी कर देगे, इस तरीके से हमने सारे कर दिये, 1 और 0 को 7 में लिखेगे तो 10 बन जाएगा, 1 औ पाद आजाते हम पेश नमबर 19 पर this is an abacus it has two rods the rod one on the left is for tens the other rod on the right is for ones यह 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 आपको दो rods दी गई है एक tens के लिए है एक ones के लिए है अब यहां पर हम देखते है रिदा adds beats on the to the abacus रिदा ने beats add किये है abacus में तो there is one beat on the ten rods tens वाली road पर एक beat है इसके बाद there are four beats on the one road ones वाली road पर चार beats है this abacus shows one ten and four ones that make fourteen यह abacus क्या show कर रहे एक tens four ones तो वो क्या plus करके बन जाए मतलब इन दोनों को साथ में लिखेगे तो क्या बन जाएगा fourteen इसके बाद आते हैं what number does the abacus show यहाँ पर हमें abacus में number दिये गए है इसके बाद हमें बताने कि वो कौन सा number show कर रहे है कि जैसे यहाँ पर वन है एक है तो वन लिखेगे इसके बाद यहां two है तो यह तू लिख देगे इसली किसे हमें इनको भी लिखना है सबको जहां कुछ भी नहीं है उसका मतलब होता है zero तो यहां हम इसे count करेगे तो इस तरीके से हम इसके answer लिख देगे इसके बात आचाते है page number 20 पर write the numbers name in the box the abacus will help you अब हमें words में लिखने है answer तो यहां 1, 2, यहां 0 तो 20 हो गया, यहां 20 लिख देगे यहां है 1, 1, 2, 3, 4, 5 यह हो गया 15 इसी तरीके से यह हो गया 19 और यह 17 इसके बाद हम यहां वाले question पर आजाते draw beats on the abacus to show the numbers one has been done for you यहां आपको एक करके बताए गये यहां आपको number दिया गये 14 आपको beats खुट ड्रॉव करने इस बार यहां जैसे दिया गये 15 तो हमने यहां 1 किया यहां five beats ड्रॉव करदें इसके बाद इस तरीके से इने भी करेंगे यहां ते आएगे आपको five यहां ten's में कोई भी number नहीं दिया गये तो हम यहां पर कोई भी beats ड्रॉव नहीं करेंगे once में हम ड्रॉव करदेंगे five यह हमने यहां फाइप beats बना लिए यहां हमारा काम खतम होता है